नमस्कार दोस्तों मुद्गल बाबा में आपका स्वागत है आज हम लोग हमारी सीरीज ब्रेन बूस्टर में एक बहुत ही पॉपलर और इंट्रेस्टिंग पजल एट कोईन्स पजल के बारे में बात करेंगे पजल कुछ इस तरह से है कि माल लीजिए कि हमारे पास एक खाली तरह जू और आठ आइडेंटिकल कोईन्स है और इन आठ कोईन्स में से एक कोईन फेक है और ये फेक कोईन बाकी कोईन्स के मुकाबले वेट में हलका है अब हमारा टास्क ये है कि हमें इस खाली तरह जू की हेल्प से इन 8 coins में से fake coin को identify करना है और वो भी कम से कम measurement steps में अब आप लोग इस वीडियो को pause करके इस puzzle को solve करने के कोशिश कीजिए और हमें comment section में पताएं कि इस fake coin को identify करने में minimum कितने measurement steps लगेंगे तो अब हम लोग चलते हैं इस puzzle के solution की तरफ अब हम दिये हुए तराजू के दोनों side charger coins रखेंगे अब इससे होगा क्या जिस side भी fake coin होगा fake coin के हलके होने की वज़े से तराजू का वो side उपर उठ जाएगा यानि कि अगर fake coin left side में हुआ तो तराजू का left side उपर उठ जाएगा अगर fake coin right side में हुआ तो तराजू का right side उपर उठ जाएगा अब इस scenario में हमारे पास दो possible cases है या तो fake coin left side में होगा या right side में example के लिए माल लेते हैं कि fake coin तराजू के left side में है तो इसका मतलब ये है कि तराजू के left side में रखे हुए इन 4 points में से कोईसा एक coin fake coin है अब हम लोग इन 4 coins में से दो coins तराजू के left side में और बाकी के दो coins right side में रखेंगे और फिर से जिस side fake coin होगा तराजू को वो side उपर उठ जाएगा तो इस बार भी हमारे पास दो possible cases बनेंगे fake coin या तो left side में होगा नई तो right side में माल लेते हैं कि इस बार fake coin तराजू के right side में है जिसका मतलब है कि अब इन 2 coins में से कोईसा एक coin fake coin है अब हम लोग इन 2 coins में से एक coin को तराजू के left side में और एक coin को तराजू के right side में रखेंगे और जिस side fake coin होगा वो side उपर उठ जाएगा और हमें हमारा fake coin मिल जाएगा तो जैसा कि आपने देखा कि हमें 3 measurement steps में हमारा fake coin मिल जाएगा लेकिन ध्यान देने की बात ये है कि क्या ये minimum number of steps है क्या इससे कम steps में भी fake coin identify किया जा सकता है The answer is yes हम लोग 2 measurement steps में भी fake coin identify कर सकते हैं चलिए देखते हैं कैसे इस बार हम लोग 4-4 coins की जगा तराजू के दोनों side 3-3 coins रखेंगे यानि कि 6 coins तराजू में और बाकी के 2 coins side में अब इस सिनारियो में हमारे पास 3 possible cases हैं पहला तराजू balance में हैं यानि कि तराजू में रखे हुए coins fake coin नहीं हैं और बाकी के बचे हुए 2 coins में से कोईसा 1 coin fake coin है तो इस case में हम दोनों बचे हुए coins को तराजू की दोनो side रखेंगे और जो side उपर उठ जाएगा उस side हमारा fake coin है अब दूसरा possible case बनता है कि तराजू का left side उपर उठ गया है जिसका मतलब है कि तराजू के left side में रखे हुए इन 3 coins में से कोईसा 1 coin fake coin है तो इस case में हम लोग तराजू के left side वाले इन 3 coins को consider करेंगे और बाकी के बचे हुए coins को discard कर देंगे अब हम लोग इन 3 coins में से किसी भी 2 coins को तराजू में major करेंगे और एक coin को side में रख देंगे अब इस scenario में हमारे पास 3 possible sub cases बनते हैं पहला या तो तराजू balance है इस case में side में रखा हुआ coin fake coin हो जाएगा दूसरा तराजू का left side वाले उपर उड़ गया है यानि कि left side में fake coin है तीसरा तराजू का right side वाले है यानि कि right side में fake coin है अब बात करते हैं last case की यानि कि तराजू का right side वाले उपर उड़ गया है इसका मतलब है कि तराजू के right side में रखे हुए तीन coins में से एक coin fake coin है तो इस case में हम right side के तीनो coins को consider करेंगे और बाकी के coins को discard कर देंगे और फिर second case की तरा इस case में भी तीन sub cases बनेंगे यानि कि balance, left side या right side तो जैसा कि आपने देखा इन तीनों ही case में हमने सुर्फ दो measurement steps में ही fake coin identify कर लिया अब question arise होता है कि क्या इस puzzle को दोस्वे भी कम measurement steps में solve किया जा सकता है इसका जवाब आप हमें comment section में जरूर बताएं तो दोस्तों आज के लिए इतना है आपको ये puzzle कैसा लगा आप हमें comment section में जरूर बताएं अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे like और share जरूर करें ऐसे ही और वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले and press the bell icon for more updates thanks for your time have a good day